जय हिंद दोस्तों।
सो हे गाइस, कैसे हो सब लोग? होप कि सब लोग होंगे फर्स्ट क्लास। तो एक नया सर्वे रिलीज किया गया है PUBG mobile global की तरफ से, और इस फॉर्म को आप कैसे फिल कर सकते हो इस वीडियो में आपको बताऊंगा। और इस सर्वे के थ्रू आप old erangel को कैसे वापस ला सकते हो वो भी इस वीडियो में आपको बताऊंगा। सो फर्स्ट ऑफ ऑल इस फॉर्म को फिल करने के लिए आप लोगों को जाना है डिस्क्रिप्शन में, और वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा। और लिंक पर जैसे ही क्लिक करोगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाते हैं, तो इनको कैसे फिल करना है वो आपको बता देता हूँ। तो पहला ऑप्शन है कि क्या आपने एक्स सूट परचेज़ किया है, तो इस पर येस आपको क्लिक करना है। और येस पर क्लिक करने के बाद चलते हैं यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन पर। तो यहाँ पर आ जाता है कि आपको एक्स सूट में कौन सी चीज़ सबसे ज़्यादा अच्छी लगती है, तो यहाँ पर आप लोग सेलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं थीम वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करने वाला हूँ, और उसके अलावा किल इफेक्ट, किल मैसेज और यूनिक लॉबी एंट्री को भी मैं सेलेक्ट करने वाला हूँ। और एक्स सूट के अंदर आपको जितनी भी चीज़ें पसंद है उनको आप यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद हम लोग चलते हैं यहाँ से नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर, और नेक्स्ट वाले ऑप्शन में यहाँ पर लिखा है कि कौन सा एक्स सूट आपको सबसे ज़्यादा पसंद है। तो यहाँ पर गोल्डन फेरो एक्स सूट को मैं सेलेक्ट करने वाला हूँ क्योंकि यही मेरा फेवरेट एक्स सूट है। उसके बाद चलते हैं यहाँ से नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर, और नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे यहाँ पर लिखा है do you wish to see any previous X suits return to the shop. तो यहाँ पर भी मैं गोल्डन फेरो एक्स सूट को ही सेलेक्ट करूँगा। उसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे चलते हैं। तो यहाँ पर लिखा है कि क्या आपने नया एक्स सूट खरीदा है जो अभी रिलीज़ हुआ है। तो अगर आपने नए वाले एक्स सूट को परचेज़ किया है तो आप येस पर क्लिक कर सकते हो। तो यहाँ पर नो वाले ऑप्शन पे मैं क्लिक कर देता हूँ और चलते हैं नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर। तो यहाँ पर लिखा है how satisfied are you with new X suit. तो जो नए वाला एक्स सूट है उसको यहाँ पर आप रेटिंग दे सकते हो। तो यहाँ पर आप लोग अपने अकॉर्डिंग रेटिंग दे देना, और यहाँ पर मैं वेरी अनसेटिस्फाइड को सेलेक्ट करने वाला हूँ। तो यहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग रेटिंग दे सकते हो जो भी आपको इसमें सही लगता है। और नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पर आ जाता है what did you not like about the new X suit. तो जितने भी ऑप्शन है इनको आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर प्राइस वाले ऑप्शन को मैंने सेलेक्ट किया है क्योंकि प्राइस ही मुझे इसका पसंद नहीं आया, तो इसको आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लेना। तो नेक्स्ट ऑप्शन पर चलते हैं, और नेक्स्ट ऑप्शन पर यहाँ पर लिखा है what creative themes would you like to see in future X suit. तो यहाँ पर मेरे पास कोई भी सजेशन नहीं है फ्यूचर एक्स सूट के लिए, तो गोल्डन फेरो एक्स सूट को ही यहाँ पर मैं लिख देता हूँ। और अगर फ्यूचर एक्स सूट के लिए आपके पास कोई सजेशन है तो यहाँ पर आप लिख सकते हो। उसके बाद लास्ट ऑप्शन यहाँ पर आ जाता है, और इस ऑप्शन में इन्होंने सजेशन मांगी है अपने फ्यूचर अपडेट्स के लिए, और यही वो ऑप्शन है जो हमारे लिए काम का साबित होने वाला है। तो इसमें आपको क्या फिल करना है वो बता देता हूँ। सो फर्स्ट ऑफ ऑल तो अगर आपके पास कोई सजेशन है किसी नए फीचर की या किसी नए अपडेट की तो उसके बारे में आप लोग लिख सकते हो। और एक चीज़ यहाँ पर आपको ज़रूर लिखनी है वो है old erangel. तो old erangel को लाने के लिए यहाँ पर ज़रूर लिखना, और जितने ज़्यादा फॉर्म सबमिट होंगे old erangel के लिए उतने ही ज़्यादा चांसेस होंगे old erangel के आने के।
तो यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर मैंने लिखा है I don't have any suggestion for future X suit, I want to suggest PUBG Mobile to return the old Erangel 1.0 to the game, also old lobby UI of season 6। तो आप भी इस तरीके से फीडबैक दे सकते हो और सबमिट पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर ये सबमिट भी हो जाएगा और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो इस फॉर्म को ज़रूर से भरना और कमेंट करके बताना कि जिन लोगों ने BGMI को छोड़ दिया है old erangel आने के बाद क्या वो लोग BGMI को वापस से खेलेंगे। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में।
I like your Skechers, you like me, my Gucci shoes. I'd buy you that purse only if you show me your boobs.